आइए बच्चों, हम लोग नेक्स्ट एक्सरसाइज शुरू करते हैं। पिछले वीडियो में इसके पहले की एक्सरसाइजेस हम लोग सब कर चुके हैं। क्वेश्चन सेवन से स्टार्ट करते हैं हम लोग। Read aloud the following sentences given below. नीचे जो सेंटेंसेस दिए हुए हैं इसको हमको लाउडली रीड करना है। चलिए, आई प्ले फुटबॉल, मैं फुटबॉल खेलता हूँ। आई ईट एन एप्पल, मैं एप्पल खाता हूँ। We sing a song, we मतलब होता है हम लोग, जहाँ पे कई सारे लोग होते हैं वहाँ पे वी बोलते हैं। मैं अकेला अपने लिए ही यूज होता है I. We sing a song, हम सॉन्ग, सॉन्ग मतलब गाना गाते हैं। यू, यू मतलब तुम, मतलब हम किसी और को बोल रहे हैं। यू टेक अ बाथ, तुम नहाते हो, ठीक। आई मतलब मैं, रीड बुक्स, मैं किताबें पढ़ती हूँ। ये लड़की है, ये बोल रही है मैं किताबें पढ़ती हूँ। I read books. Write the words from the poem which have similar sound. Similar sound, rhyming sound हम लोग पढ़े थे, यहाँ पे सिमिलर साउंड मतलब थोड़ा बहुत उससे मिलती जुलती साउंड होनी चाहिए। जैसे कि जो हमारी पोएम में आए रहे हैं वर्ड्स, पहला वर्ड दिया हुआ है रेड, इससे मिलता जुलता वर्ड हम लिखेंगे यहाँ पे जो पोएम में आया था। जैसे यहाँ पे लिखा आर ई डी रेड, इससे मिलता मिलता जुलता वर्ड है bed, B E D bed. Next word है dear, D E A R dear, और वर्ड था hear, H E A R hear. Next है some, S O M E some, इसका जो सिमिलर साउंड वाला वर्ड, सिमिलर साउंड मतलब होता है इसके जैसी साउंड निकलने वाला शब्द है come, C O M E come. Next है हेट, और इससे मिलता जुलता शब्द है एट, मतलब खा लिया, एट, ठीक है। तो ये हो गए वर्ड्स हमारे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। Make sentences with the words given below. Make sentences मतलब हमें सेंटेंस बनाने हैं। यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, इन वर्ड्स को यूज करके हमें यहाँ सेंटेंस बनाना है। जैसे देखिए यहाँ एग्जाम्पल लिखा हुआ है, हर वर्ड में वो वर्ड दिया हुआ है, हर सेंटेंस में ये वाला वर्ड लिखा हुआ है, ठीक है। तो हमें सेम वर्ड का यूज करते हुए सेंटेंसेस बनाने हैं। One has been done for you एक दिया हुआ है। जैसे हम एग्जाम्पल देखते हैं, प्ले, प्ले मतलब खेलना। आई प्ले फुटबॉल, मैं फुटबॉल खेलता हूँ। यू प्ले फुटबॉल, तुम फुटबॉल खेलते हो। वी प्ले फुटबॉल, हम सब फुटबॉल खेलते हैं, ठीक है।
पीछे का स्ट्रक्चर सेम है, प्ले प्ले प्ले। आगे पहले आई है, आई का मतलब मैं, यू है, यू का मतलब तुम, और वी है, वी का मतलब हम सब। मतलब हम सब क्या कर रहे हैं, फुटबॉल खेलते हैं। इसी तरह से हमें ये नीचे के वर्ड्स भी इनका सेंटेंसेस बनाना है। पहला है ईट। ईट मतलब होता है खाना, तो हम यहाँ लिखेंगे आई ईट मैंगो, मैं मैंगो खाता हूँ। दूसरा you eat mango, तुम मैंगो खाते हो। और तीसरा वी ईट मैंगो, कि हम सब मैंगो खाते हैं। ठीक है, पीछे का स्ट्रक्चर देखिए सेम है, और आगे आई मतलब मैं, यू तुम और वी हम सब। ठीक है, इसी तरह हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे देखते हैं हम लोग, पहला है वर्ड सिंग और दूसरा वर्ड है रीड। उसी तरह हम लोग इसको भी बनाएंगे। पहला सेंटेंस बनेगा आई सिंग अ सॉन्ग, मैं एक गाना गाता हूँ। दूसरा बनेगा you sing a song, तुम एक गाना गाते हो। और लास्ट में we sing a song, हम सभी एक गाना गाते हैं। आई मैं, यू तुम, वी हम सब। पीछे का स्ट्रक्चर सेम है। नेक्स्ट वर्ड है रीड। रीड मतलब पढ़ना। I read a book, मैं एक किताब पढ़ता हूँ। You read a book, तुम एक किताब पढ़ते हो। We read a book, हम सभी एक किताब पढ़ते हैं। We read a book, हम सभी किताब पढ़ते हैं। ठीक है, तो ये हमने देखा कि हम लोगों को किस तरह से सेंटेंस बनाना है। एक शब्द हमारे पास है, इस शब्द का यूज करके हमें सेंटेंस बनाना है। तो ये आई, यू और वी, इनके सेंटेंसेस बहुत सिंपल होते हैं, बहुत आसानी से बनते हैं। आई, यू और वी, तो ये आप समझिए। आई सिंग ए सॉन्ग, इसमें कुछ भी नहीं करना है, सिंग ए वर्ड था, यू लगा के सेंटेंस बनाना है। इसमें हम ये भी कर सकते थे, I sing a song, I sing a poem, I sing a bhajan, और इस तरह से करके हम कोई भी सेंटेंस बना सकते हैं। इसी तरह I read a book, I read a story book, I read a I read the comic book, कुछ भी कर सकते थे हम यहाँ पे। तो इस तरह से बच्चों आपने देखा कि हम इसको किस प्रकार से सेंटेंसेस फिल करते हैं। नेक्स्ट आगे के एक्सरसाइज देखते हैं। टेंथ क्वेश्चन है, Read aloud the sentences given below. नीचे जो सेंटेंसेस लिखे हैं इसको लाउडली पढ़ना है। लाउडली मतलब तेजी से पढ़ना है, ठीक है। चलिए आप हमारे साथ साथ बोलिए। I have a pen, मेरे पास, मेरे, ये आई मेरे, I have pass, a pen एक पेन है। I have a pen, मेरे पास एक पेन है। I have a pencil, मेरे पास क्या है, हैव का मतलब होता है पास, मेरे पास क्या है, एक पेंसिल है। I have a book, have मतलब पास, मेरे पास क्या है, एक बुक है। I have a notebook, मेरे पास एक नोटबुक है। नोटबुक मतलब जिसमें कि हम लोग लिखते हैं, वो जो नोटबुक होती है जिसमें हम लोग ऐसे ऐसे लिखते हैं वो notebook. I have two pens, मेरे पास दो पेन हैं, दो पेन हैं, ठीक है। I have three pencils, देखिए यहाँ पे एक पेन था, अ मतलब एक, तो यहाँ पे पेन था, यहाँ पे टू हो गया तो यहाँ पे एस लग गया, पेंस, ठीक है। यहाँ पे एक पेंसिल है, अ पेंसिल, तो अ का मतलब होता है एक पेंसिल, यहाँ पे है थ्री, थ्री पेंसिल्स, तो यहाँ पीछे एस लग गया। I have four books, मेरे पास फोर बुक्स हैं, एक बुक फोर बुक्स, पीछे एस लग गया। I have a notebook, एक नोटबुक है, मेरे पास फाइव नोटबुक्स हैं, पीछे एस लग गया, ठीक है। अगर एक से ज़्यादा चीज़ें होती हैं तो पीछे एस लग जाता है उसमें, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Match the singular words with the plural forms. Singular मतलब एक वचन वाले शब्द दिए हुए हैं यहाँ पे, इनको प्लूरल वर्ड्स के साथ, मतलब जो एक हम पेन होता है तो हम पेन बोलते हैं, एक स्केल है उसको रूलर बोलते हैं, एक बेंच है जिसपे हम लोग बैठते हैं तो उसको बेंच बोलते हैं। अगर यही ज़्यादा होंगी तो हम उनको क्या बोलेंगे, उसके साथ हमें मैच करना है। जैसे, अ, पेन, पेन अगर एक पेन है तो हम पेन बोलेंगे, अगर बहुत सारी पेन्स हैं तो क्या बोलेंगे हम, देखिए बहुत सारी पेन है, वन टू थ्री है तो उसको क्या बोलेंगे हम, पेन्स, तो इसको हम इसके साथ मैच कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट ये है रूलर, रूलर मतलब होता है स्केल, रूलर, और रूलर्स बहुत सारी प्लूरल जब है इसका तो ये रूलर्स कहाँ लिखा है, ये देखिए ये रूलर्स लिखा हुआ है, ये रूलर्स, ठीक है। बहुत सारी स्केल्स हैं हमारे पास। बेंच मतलब एक बेंच जिसपे हम लोग बैठते हैं, और अगर बहुत सारी बेंच होंगी तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, बेंचेस, ठीक है। बाकी सब में देखिए आप सिर्फ एस जुड़ रहा था पीछे, लेकिन बेंचेस में क्या जुड़ रहा है, ई एस जुड़ रहा है। तो इसका एक वचन को बहुवचन बनाने के लिए इस पे पीछे ई एस जुड़ा और उसको हम बोलेंगे बेंचेस, मतलब बहुत सारी बेंचेस।
Write the names of the given objects in the boxes. नीचे बॉक्स दिए हुए हैं, ये बॉक्स हैं, इन बॉक्सेस में हमें ये जो ऊपर पिक्चर्स बनी है इसका नाम लिखना है, ठीक है। ये ध्यान देना है कि वो पिक्चर सिंगुलर है, एक है, एक वचन में है या बहुवचन में है, तो उसमें हमें वैसा ही नाम लिखना है। जैसे यहाँ पे पेंसिल, ये क्या है? पेंसिल है। कितनी पेंसिल है? एक ही पेंसिल है, तो हम यहाँ पे पेंसिल लिखेंगे, पेंसिल, ठीक है बच्चों। यहाँ पे क्या है? यहाँ पे किसकी पिक्चर बनी है? चेयर की पिक्चर बनी हुई है, ठीक, चेयर की पिक्चर बनी हुई है। तो यहाँ लेकिन कितनी चेयर हैं? दो चेयर हैं, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? चेयर्स, एस लगा देंगे क्योंकि यहाँ पे दो चेयर हैं, चेयर्स। अब यहाँ पे किसकी पिक्चर बनी है? बुक की पिक्चर बनी है, लेकिन कितनी सारी बुक्स हैं, तो इसलिए ये बहुवचन है, ये प्लूरल है, इसलिए हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? यहाँ हम लिखेंगे बुक्स, पीछे एस लगा देंगे, बुक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Complete the sentences according to the objects given below. ये यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स दिए हुए हैं और यहाँ पे सेंटेंसेस हमें कंप्लीट करना है देखते हुए, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। I have a, अब यहाँ पे देखिए अ क्या है? अ मतलब होता है एक, अ मतलब क्या होता है? एक। यहाँ पे एक क्या चीज है बताइए? यहाँ पे हमारे पास आ, पेन, यहाँ हमारे पास पेंसिल्स हैं, यहाँ रूलर्स हैं और यहाँ बुक है। तो हमारे पास एक चीज क्या है? सिर्फ बुक है। तो यहाँ पे लिखेंगे I have a book, मेरे पास एक ही बुक है। I have three, अब देखिए इसमें थ्री क्या चीज है? ये तो फोर है, ये है थ्री, ये ठीक है, ये थ्री है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? I have three rulers, I have three rulers. अब यहाँ क्या लिखा? I have four, four क्या है यहाँ पे? फोर पेंसिल्स हैं, मेरे पास चार क्या हैं? चार पेंसिल्स हैं। तो यहाँ हम लिखते हैं कि I have four pencils, मेरे पास फोर पेंसिल्स हैं। तो बच्चों इसी तरह से हमें अपनी वर्कबुक को फिल करना है, समझना है और आ, उसको सही राइट करेक्टली हमें फिल करना है। और आगे के एक्सरसाइजेस भी आप लोग ट्राई करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं हम लोग। Okay, bye bye.